चुनाव आयोग ने शरद पवार गुट की NCP को नया नाम दे दिया है। पार्टी अब NCP शरद चंद्र पवार के नाम से जानी जाएगी। हालाँकि पार्टी के चुनाव चिन्ह को लेकर अभी कोई फैसला नहीं हुआ है। वहीं सात फरवरी को शरद पवार गुट ने चुनाव आयोग को पार्टी के लिए तीन नाम भेजे थे, जहाँ Nationalist Congress Party, Nationalist Congress Party Sharad Pawar और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र पवार। चुनाव चिन्ह को लेकर शरद पवार गुट ने तीन सिंबल चुनाव आयोग को प्रस्तावित किए हैं। अब इनमें बरगद का पेड़, उगता हुआ सूरज और कप प्लेट शामिल है। बरगद के पेड़ मिलने की ज्यादा चर्चा हो रही है। वहीं इससे पहले 6 फरवरी को चुनाव आयोग ने महाराष्ट्र सरकार में शामिल अजित पवार गुट को असली NCP बताया था। छह महीने तक चली दस सुनवाई के बाद पार्टी का नाम और चुनाव चिन्ह घड़ी अजित गुट को दे दिया था। वहीं चुनाव आयोग ने इस फैसले के बाद शरद पवार गुट को बुधवार शाम चार बजे तक तीन नाम भेजने की समय सीमा दी थी। वहीं आयोग ने कहा था कि अगर नाम नहीं दिए तो निर्दलीय चुनाव लड़ना पड़ेगा।